Hello everyone and welcome to the Cloud Interpretation. आज मैं आप लोगों को रिप्लाई 1988 का एपिसोड 13 एक्सप्लेन करूंगी। So without wasting further time let's march towards the episode. Episode की स्टार्ट में जुंगवान और देओक्सुन कॉन्सर्ट में जाते हैं, जैसे कि जुंगवान ने देओक्सुन को प्रॉमिस किया था। उस कॉन्सर्ट में देओक्सुन को उसका एक पुराना दोस्त मिलता है और वो फ्रेंड देओक्सुन के साथ फ्लर्ट करने लगता है। देओक्सुन इस बात को एंजॉय कर रही थी क्योंकि इस बात से जुंगवान जेलस हो रहा था। देओक्सुन के फ्रेंड के वहां से जाने के बाद में देओक्सुन जुंगवान को बताती है कि उस लड़के को बचपन से मुझ पर क्रश है और अपनी सुंदरता की तारीफ करने लगती है। तभी जुंगवान उसकी बातों को इग्नोर करता है और वॉशरूम यूज करने जाता है। वहां पर वो उसी लड़के को देखता है। वो लड़का अपने दोस्त से बात कर रहा था और उसका दोस्त देओक्सुन के लुक्स का मजाक उड़ाता है। ये बात जुंगवान को पसंद नहीं आती और वो उन दोनों को ही धक्का मारता है। नतीजन उन दोनों के ही हाथ पर उनका पी गिर जाता है। जुंगवान जब बाहर आता है तो वो देखता है कि देओक्सुन के पैर में मोच आ गई थी, तो वो देओक्सुन को सहारा देता है ताकि वो अच्छे से चल सके। पर असलियत में देओक्सुन का पैर बिल्कुल ठीक था, वो ये सब सिर्फ जुंगवान का अटेंशन पाने के लिए कर रही थी। अगले दिन ब्रेकफास्ट टेबल पर जब देओक्सुन लाइब्रेरी जाने की बात करती है तो बोरा उसे मना करती है क्योंकि रास्ते में कंस्ट्रक्शन चल रहा था। बोरा देओक्सुन को सजेस्ट भी करती है कि क्यों ना वो त्याग के घर जाकर पढ़े, पर तभी देओक्सुन उसे बताती है कि इस हफ्ते त्याग का बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है तो कोई भी उसे डिस्टर्ब नहीं कर सकता। पर थोड़ी देर बाद देओक्सुन खुद ही त्याग के घर पर पढ़ने चली जाती है। देओक्सुन त्याग के लिविंग रूम में पढ़ती है जिससे कि उसे डिस्टर्ब ना हो। तभी त्याग के डैड देओक्सुन को बताते हैं कि त्याग ने पिछली रात कुछ भी नहीं खाया। ये बात सुनते ही देओक्सुन त्याग को ब्रेकफास्ट के लिए इनवाइट करने जाती है। त्याग पहले तो मना करता है पर देओक्सुन के ज्यादा फोर्स करने पर मान जाता है। दोपहर में सारी लेडीज मिलकर गॉसिप करती है। तभी जुंगवान की मॉम सुनवो की मॉम से कहती है कि तुम्हारा और त्याग के डैड का रिश्ता कैसा चल रहा है। सुनवो की मॉम ये सुनते से ही डिनाई करने लगती है और उनसे कहती है कि उन दोनों के बीच में ऐसा कुछ भी नहीं है। पर उनकी बाकी दो फ्रेंड्स उन्हें इनकरेज करने लगती है ये कहकर कि उनकी जोड़ी बहुत ही अच्छी लगती है और सभी लोगों को ये साफ साफ दिखाई भी देता है कि त्याग के डैड तुम में इंटरेस्टेड है। तो सुनवो की मॉम अपनी फ्रेंड से कहती है कि उन्हें अपने ख्याली पुलाव बनाना बंद कर देना चाहिए क्योंकि उन दोनों के बीच ऐसा कुछ भी नहीं है। तभी देओक्सुन की मॉम उनसे कहती है अगर हमारे साथ कोई हमसफर हो तो जिंदगी काटना और भी आसान हो जाता है। उनकी इस बात पर सुनवो की मॉम कहती है कि वो अपना घर बसा कर सुनवो को दुखी नहीं करना चाहती। उन्हें पता था उनकी दूसरी शादी से सुनवो को बहुत दुख होगा। ये सुनकर जुंगवन की मॉम सुनवो की मॉम से कहती है पर उनकी खुद की लाइफ का क्या, इंसान एक ही बार जीता है और उस एक बार में भी उसे खुशी खुशी जीना चाहिए। उनकी ये बात सुनकर सुनो की मॉम उनसे कहती है कि उनकी लाइफ में उनके बच्चे ही सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट है। उनकी ये बात चली रही थी कि वहाँ पर त्याग के डैड आ जाते हैं और सुनवो की मॉम से कहते हैं कि कल वो उनके साथ हॉस्पिटल तो चल रही है ना। सुनवो की मॉम ये बात सुनते से ही अपनी फ्रेंड्स के सामने बहुत ही वियर्डली बिहेव करती है और उन्हें ऐसा जताती है कि वो सिर्फ त्याग के डैड की मदद कर रही है और इसके आगे कुछ भी नहीं।
बोरा और सुनवू नूडल्स खाने जाते हैं, तभी सुनवू बोरा से फिर से नाराज हो जाता है। बोरा को इस बात से रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ता था। तभी सुनवू उससे कहता है कि वो कैसी गर्लफ्रेंड है। बाकी बॉयफ्रेंड्स जब अपनी गर्लफ्रेंड से गुस्सा होते हैं तो उनकी गर्लफ्रेंड उन्हें मनाने के लिए किस करती है, पर तुम तो ध्यान भी नहीं देती हो। सुनवू की इस बात पर बोरा उसे चिमटी काटती है। उधर देवसुन की मॉम टेंशन में थी, क्योंकि कल उनका फुल बॉडी एग्जामिनेशन होने वाला था और उन्हें इस बात का डर था कि कहीं उन्हें ब्रेस्ट कैंसर ना हो, क्योंकि उनकी ब्रेस्ट में एक लंप था। वो अपनी फ्रेंड्स से भी इस बात को शेयर करती है, पर उनकी फ्रेंड्स उनसे कहती है कि उन्हें बेकार की बातें नहीं सोचनी चाहिए। पर देओक्सुन की मॉम अपनी परेशानी के कारण रात भर भी नहीं सो पाती है। अगले दिन जुंगवान की मॉम भी ये बात अपने हस्बैंड के साथ शेयर करती है। उन्हें भी कहीं ना कहीं डर था कि कहीं देओक्सुन की मॉम को सच में कैंसर ना हो, पर उनके हस्बैंड उन्हें एनकरेज करते हैं और उनसे कहते हैं कि उन्हें पॉजिटिव रहना चाहिए। थोड़ी देर बाद जब देओक्सुन के मॉम एंड डैड डॉक्टर के पास में जाते तो डॉक्टर उन्हें बताते हैं कि उन्हें देओक्सुन की मॉम की बायोप्सी करनी होगी और बायोप्सी के रिजल्ट्स के बाद ही वो कुछ कह पाएंगे। देओक्सुन की मॉम जब बायोप्सी के लिए चली जाती है तो देओक्सुन के डैड डॉक्टर से पूछते कि क्या सच में उनकी वाइफ को कैंसर हो सकता है, तो डॉक्टर उनसे कहते कि चांसेस ज्यादा है, पर उन्हें रिपोर्ट्स का इंतजार करना चाहिए ताकि वो सही नतीजे पर पहुंच सके। उसी शाम बोरा जब अपने फ्रेंड्स के साथ में अपनी लाइब्रेरी से बाहर निकल रही थी तो वहाँ पर सुनवू आ जाता है। सुनवू को देखकर बोरा के फ्रेंड्स उसे पूछते भी है कि ये क्या तुम्हारा बॉयफ्रेंड है, तो बोरा उनसे झूठ कह देती है कि ये उसका छोटा भाई है। ये सुनते ही बोरा के फ्रेंड्स सुनवू को एकदम बच्चे जैसा ट्रीट करने लगते हैं और सुनवू को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। बाद में डिनर करते वक्त बोरा सुनवू को किस करती है ताकि वो उसका गुस्सा शांत कर सके और सुनवू भी पल भर में ही पिघल जाता है। देर रात जब देवक्सुन और उसके भाई बहन घर पर आते हैं तो डैड बोरा को उसकी मॉम की कंडीशन के बारे में बताते हैं। वो बोरा से ये भी कहते हैं कि वो नोयल और देओक्सुन को इस बारे में कुछ भी ना बताए। बोरा भी अपने डैड की बात मानती है और वहाँ से बिना कुछ कहे ही चली जाती है। अगले दिन हर कोई देओक्सुन की मॉम को ही समझा रहा होता है कि उन्हें कैंसर के बारे में नहीं सोचना चाहिए और रिपोर्ट्स आने तक का वेट करना चाहिए, पर सबके समझाने पर भी देओक्सुन की मॉम की चिंता कम ही नहीं हो रही थी। उधर त्याग अपने मैच के लिए जाने की तैयारी कर रहा था तो उसके पापा उससे होटल का नंबर और एड्रेस मांगते जिसमें वो ठहरने वाला था। त्याग उन्हें वो नंबर लिखकर दे देता है और बिजनेस कार्ड अपने ड्रॉर में लॉक करके रख देता है ताकि इमरजेंसी में वो काम आ सके। एयरपोर्ट जाने से पहले त्याग देओक्सुन से मिलता है और उससे पूछता है कि उसे कुछ चाहिए तो नहीं। देओक्सुन इस बात से बहुत खुश थी कि त्याग उसके लिए कुछ लेकर आने वाला था। वो त्याग से कहती भी है कि फ्री का टाल या फिर की चेन जो भी उसे कंपटीशन में फ्री में मिलेगा वो सब उसे चलेगा। त्याग उसकी इस बात पर स्माइल करता है और वहाँ से चला जाता है। उधर देओक्सुन की मॉम की टेस्ट रिजल्ट आने वाले थे। मॉम इसी बात को लेकर बहुत ही ज्यादा परेशान थी। उनके हस्बैंड उन्हें चेयर अप करने की कोशिश भी करते पर उनका मन किसी भी काम में लग ही नहीं रहा था। उधर त्याग के डैड और जिंजू के बीच की बॉन्डिंग बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होती जा रही थी, पर सुनू को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आ रही थी। शाम में जब सुनू के घर त्याग के डैड डिनर कर रहे होते हैं तभी वो सब लोग मिलकर एक न्यूज देखते हैं। जिस प्लेन में त्याग ट्रैवल कर रहा था वो क्रैश हो गया है।
त्याग के डैड को जैसी ये बात पता चलती है वो अपने घर की तरफ भागते हैं ताकि वो होटल में कॉल करके कंफर्म कर सके कि त्याग सही सलामत तो है ना। उनके पीछे सुनू और उसकी मॉम भी आती है। त्याग के डैड जब घर पहुंचते हैं तो वो देखते कि वो पेपर जिसपे उन्होंने एड्रेस लिखा था उस पर पानी गिर चुका है और पानी गिरने की वजह से उस पर लिखी हुई सारी चीजें मिट चुकी थी। त्याग के डैड ये देखकर घबरा जाते हैं और उस ड्रॉर की तरफ भागते हैं जहाँ पर त्याग ने वो बिजनेस कार्ड रखा था और उस लॉक को तोड़ने लगते हैं। उधर देओक्सुन के घर उसकी मॉम को हॉस्पिटल से कॉल आता है और वो लोग उन्हें बताते हैं कि उन्हें कैंसर नहीं है और वो बस एक छोटा सा वाटर लम्प था। देओक्सुन के मॉम एंड डैड ये बात जानकर बहुत ही ज्यादा खुश होते हैं और जब ये बात जुंगवान के मॉम एंड डैड को भी पता चलती है तो वो लोग भी उनके साथ सेलिब्रेट करने आ जाते हैं, पर तभी वो लोग भी टीवी पर त्याग की न्यूज देख लेते हैं और खबर जानने के बाद त्याग के घर की तरफ भागने लगते हैं हड़बड़ाहट में। पर तभी डोंगरियों के डैड सभी को बताते हैं कि त्याग बिल्कुल ठीक है और अपने होटल में आराम कर रहा है। सभी लोग ये बात जानकर चैन की सांस लेते हैं। त्याग के घर के अंदर हम देखते हैं कि त्याग के डैड उससे फोन पर बात कर रहे थे। डैड उसे एयरप्लेन क्रैश वाली बात नहीं बताते और बस मौसम के बारे में बात करके ही फोन रख देते हैं। थोड़ी देर बाद जब त्याग को उसके मैनेजर से एयरप्लेन क्रैश वाली बात पता चलती है तो त्याग उनसे कहता है कि उसके डैड हमेशा ऐसी सिचुएशन में काम रहते हैं। तो मैनेजर त्याग से कहते कि तुम पागल तो नहीं हो, मैंने तुम्हारे डैड को इतना परेशान पहले कभी नहीं देखा। उनकी आवाज से साफ-साफ पता चल रहा था कि वो तुम्हारे लिए कितने परेशान हैं। मैनेजर के वहां से जाने के बाद त्याग को सुनवू का कॉल आता है और वो उसे बताता है कि आज उसके पापा उसके लिए कितने परेशान थे। सुनू को तो त्याग के पापा को देखकर ऐसा लग रहा था कि वो कोई सुपरमैन है, जिस तरीके से वो त्याग के लिए भागदौड़ कर रहे थे। सुनू के फोन रखने के बाद त्याग को समझ आता है कि उसके पापा के लिए उसकी क्या अहमियत है। उधर सभी डैड्स मिलकर आपस में पार्टी करते हैं। पार्टी के दौरान जुंगवान के डैड त्याग के डैड को बताते हैं कि देओक्सुन के पापा उनकी वाइफ को लेकर कितना परेशान थे और उनकी बायोप्सी वाले दिन बहुत रो भी रहे थे। देओक्सुन के पापा इस बात से बहुत ही ज्यादा एम्बेरस होते हैं। आज वो सब इस बात को हंसी में उड़ा रहे थे, पर उस दिन देओक्सुन के पापा की हालत देखने लायक थी। जुंगवान के डैड और देओक्सुन के डैड त्याग के डैड की तारीफ करते कि वो इतनी मुश्किल सिचुएशन में भी काम थे। त्याग के डैड उनसे कहते भी कि ऐसा कुछ नहीं है, पर वो दोनों उनकी तारीफों के फूल बांधते हुए नहीं थकते। कुछ दिनों बाद देओक्सुन इस बात से परेशान थी कि त्याग उसके लिए एक पुराना सा वास लेकर आया है। वो नोयल को भी इस बारे में बताती है तो वो उस पर हंसने लगता है। तभी देओक्सुन की मॉम उससे त्याग का लाया हुआ वास मांगती है ताकि वो उसमें किमची रख सके, पर तभी नोयल उन्हें रोक देता ये कहकर कि वो वास त्याग की बादुक ट्रॉफी है। नोयल को ये बात न्यूज़पेपर से पता चलती है। उसी दिन जुंगवान का बड़ा भाई देओक्सुन की बेस्ट फ्रेंड को हॉस्पिटल में लेटर देने जाता है और देओक्सुन की बेस्ट फ्रेंड वो लेटर पाकर बहुत ही ज्यादा खुश होती है। और इसी सीन के साथ एपिसोड खत्म होता है। Thank you so much everyone for watching this video till the end. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। जाने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Till then please take care of yourself. See ya.